हलो फ्रेंड आज किस वीडियो में हम एक गन की अन्बोक्सिंग करेंगे और यह जो गन है मैंने आनलाइन वाय किया था और यहाँ पर यह आ चुका है इस गन की खासियर बात यह है कि इसमें कोर्क लगती है और यह एक रियल गन की तरह आवाज कहता है तो इसका पैकेजिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी बगाते किया गया है तो इसकी हम अन्बोक्सिंग करेंगे और यह जो गन है मैं आपको आगे चला कर भी दिखाऊंगा अगर इससे आप बाय करना चाहते हैं तो कैसे बाय करेंगे इस गन की प्राइस क्या है कहां से मैंने इससे बाय किया है सब कुछ आगे हम देखेंगे तो सबसे पहले हम इसकी अन्बोक्सिंग करते हैं सब्सक्राइब दोक्तों यहां पर गन का हमारा जो डिबा है वह उपन हो चुका है और यहां पर यह गन जो है रखने के लिए कुछ इस तरह का मिला है तो दोस्टों यहां पर फाइनली हमारा गन उपन हो चुका है और यहां पर टीन चीज़ दिया गया है पहला तो आपको इस तरह का गन देखने को मिल जाता है और इसमें जो है इस तरह का एक रशी देखने को आपको मिल जाएगा आब इसे कहीं पर टांग सकते हैं और दूसरा जो है आपको गन रखने के लिए यह मिल जाता है इसके अलावा यहां पर कोर्क के डो डिपे आपको फिरी में मिल जाते हैं जो पैसा लिया गया है वह इस गन का और यहां पर जो डिपे हैं कोर्क के डो डिपे दिये गया है और एक डिपे में जो ह आपको कम सकम दो दिन तक आपको अपने छट पर रख देना है क्योंकि ठंड का मौसम है आप देख सकते हैं जिससे कोड की जो पावर है काफी बढ़ी आएगे अगर आप जो अपने छट पर दो दिन तक रखते हैं उसके बाद अभी से चलाते हैं तो बहतर रहेगा एक रियल यहां पर यहां पर जो गन है इसे की इस तरह से चलाना है इसके बारे में बाट करें तो यहां पर आपको एक हैमर देखनों को मिलता है इसे जो आपको पीछी की तरह भी इस तरह से खीचना है और यहां पर जो आपको गोली लेना है यहां पर कोड और इस तरह से जो आपको यहाँ पर लगाना है यहाँ पीछी की तरह खीचेंगे तभी यहाँ पर यहाँ पर लगाना है और यहाँ पर जो डिवाल है या किसी में भी इस पकास से आपको ठोक डेना है थोड़ा से अंदर यह चला जाए को यहाँ पर यह आपको पीछी की तरह खीचना है तभी यहाँ पर यह कोर्क लगेगा निठा यहां पर कोर्क नहीं लगेगा 20 पकास से आप यहां पर कोर्क लगाकर इस गन को चला सकते हैं इसे चलाने से पहले दोस्टों आपको यहां पर जो कोर्क है इसे अपने छट पर कम सकम दो दीन तक रखना है जिससे कि जो कोर्क है काफी अच्छे से सुख जाए ठंड का मौसम है तो यहाँ पर आप को अरक देख सकते हैं तो आपको इपने छट पर रखका इसे सुखवा लेना है उसके बाद जो यहाँ पर आपको को अरक लगा कर चलाना है इस गन के यूज के बारे में बात करें तो यह मोवी बगारा में फोटो सूट में फार्मस के लिए खेटों में एनिमर्स को भगाने के लिए योज किया जाता है और यहां जो गन है इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो इसे जो है मैंने एक वेफसाइट से आनलाइन बाय किया था कैसान डिलिवरी किया था इसका जो प्राइस है 1199 रुपए है उसके बात यहां पर यह जो गन है आ जाया तो यहां पर जो है मैंने प्रेमेंट किया तो दोस्टों यह जो गन है अगर आपको बाय कायना है तो इनका जो वेबसाइट है वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहाँ पर जाएए इस्टरा का गन जो है इनके वेबसाइट पर मिलता है तो आप अपने बजट की साब से इस्टरा का गन ले सकते हैं इनके वेबसाइट का जो लिंक है आपको इस वीडियों की नीचे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ पर जाएए वहाँ पर select कीजिए इस तरह का gun जो है आपको ठेज सारा वहाँ पर मिल जाएगा जो भी आपको buy करना है वहाँ पर select कीजिए उसके बाद जो है इनका WhatsApp नमबर मैं आपको इस वीडियों के निचे description में दे दूँगा वहाँ पर आप message कीजिए और वहाँ पर जो है आप इससे जो है order कर सकते है और इनका जो delivery service है आल इंडिया है आप इंडिया में किसी भी इस्टेश से हो आप मंगा सकते हो किसी भी इलाज जिसे हो आप इससे जो है मंगा सकते है तो हलो फ्रेंट मैं हूँ अजे आप सभी का welcome है इस YouTube चैनल पर तो दोस्टो इस वीडियो में जो है मैंने इस गन की unboxing किया था unboxing करने के बाद जो है यहाँ पर आपको total 40 score की फिरे में मिलते हैं मैंने 45 score की चला कर देखा लेकिन उस पकास जो है आवाज नहीं आ रहे है इस पकास से आनी चाहिए तो यहाँ पर आपको कहना क्या है अपने छट पर जो ही score को आपको कम सकम एक दो दिन दख सुखवाना है क इस तरह से जो है मैंने अपने चट पर यहाँ पर रखाता तो आपको भी रखना है क्योंकि यहाँ पर यह जो कोर्क है लगभग पैकेजिंग होने के बाद 45 दिनों के बाद हमारे यहाँ पहुझता है इस score को जो है अपने चट पर आपको जरू सुखवा लेना है और अगर अगर आप इंट्रेस्टे तो इस पगार की गन लेना चाहते है तो इनका वेफसाइट और वाज साब नंबर जो है मैं आपको इस वीडियो के निचे डिस्ते अप्तर में दे दूंगा वहां से आप बाई कर सकते है तो चलिए इस गन को हम चला कर देखते है तो दोफ्टों याँ से आपको लगाना है यहां पर आप देख सकते है लगाने की बाद अपड़सा ठोक देना है और जैसी यहां पर आप टिंगर को दबाएंगे तो यहां पर जो हैमर है वह हीट करेगा और यहां पर कोर्क जो है वह फट जाएगी तो छलिए हम दिखते हैं यहां पर जो कोर्क है आपको इसे फिट कहें देना है थोड़ा सा ठोक कर कर दोको तो दोस्तों इसकी जो आवाज है काफी टगड़ा है और बिल्कुर यह गन की तरफिल होता है अगर आप इस तरसा जो गन लेना है आप लेना चाहे तो ले सकते हैं तो आप देख सकते हैं इसकी आवाज काफी टगड़ा है तो दोस्तों मैं मिलता हूँ फिर किसी नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई एंड टेक कियर